नमस्कार, मैं हूं DrNamrata Srivastav और अगर आप एक heart पेशेंट हैं, heart की बहुत सारी दवाइयां खाते हैं, साथ ही साथ एक ऐसी दवा खोज रहे हैं जो आपके heart को पहले की तरह मजबूती प्रदान कर सके, साथ ही साथ दवाइयों की डोजेज को भी कम कर सके, तो आज मैं आपको बताने वाली हूं अर्जुन की छाल यानी Terminalia Arjuna के अमेजिंग बेनिफिट्स के बारे में, जो heart की बीमारियों को ना सिर्फ कम करता है बल्कि उसको एक अद्भुत शक्ति प्रदान करता है। आज हम ये भी जानेंगे कि किस तरीके से Terminalia Arjuna heart की अलग-अलग बीमारियों में अपना असर दिखाती है, कौन सी पोटेंसी में लेना या किस तरीके से लेना इसको सबसे ज्यादा सेफ रहता है, कितने दिन तक आपको लेना चाहिए और इसके अमेजिंग बेनिफिट्स उठाने के लिए क्या-क्या सावधानियां आपको रखनी चाहिए। तो पूरी जानकारी के लिए वीडियो लास्ट तक देखें, मेरे साथ बने रहें। चलिए शुरू करते हैं। दोस्तों, आखिर में ये Terminalia Arjuna क्या है जिसके बारे में इतनी ज्यादा चर्चा होती है? दरअसल अर्जुन एक बहुत बड़ा सा पेड़ होता है, तने के ऊपर जो लेयर होती है जब सूख जाती है तो उसे कहा जाता है अर्जुन की छाल। इसी सूखी हुई लेयर से यानी अर्जुन की जो छाल होती है उससे मेडिसिन तैयार की जाती है। दरअसल इसमें होते हैं कुछ खास तरीके के एल्कलॉइड्स यानी कंपाउंड्स, मेडिसिनल कंपाउंड्स जो कि देखे गए हैं, प्रूव किए गए हैं रिसर्चेस द्वारा कि ये हेल्थ के ऊपर अमेजिंग बेनिफिट्स शो करता है। हजारों सालों से आयुर्वेद में इसे अलग-अलग तरीके से, चाहे वो पाउडर के फॉर्म में हो या फिर क्रूड फॉर्म में हो, इसे इस्तेमाल किया जाता है। होम्योपैथी की अगर बात की जाए तो होम्योपैथी में इसको पोटेंटाइज करके यानी कि पोटेंटाइजेशन प्रक्रिया से गुजरने के बाद इसके जो खास तरीके के एल्कलॉइड्स हैं वो इस टिंचर में तैयार किए जाते हैं, जिससे कि इसका प्रयोग होम्योपैथी के द्वारा अलग-अलग heart की बीमारियों में किया जाता है। तो कौन-कौन सी ऐसी कंडीशंस हैं जिसमें इस अर्जुन की छाल को प्रयोग किया जाता है, अब हम जान लेते हैं अलग-अलग कंडीशंस के बारे में। सबसे प्रमुख कंडीशन जो इसमें सबसे ज्यादा कारगर ये देखी जाती है और वो है ऑर्गेनिक heart डिजीज। ये भी heart डिजीज का एक प्रकार होता है जब heart की जो संरचना है, heart की जो बनावट है, उसमें कुछ तब्दीली आ जाती है, इसे कहा जाता है ऑर्गेनिक heart डिजीज। फर्ज करिए कि heart की वॉल में अगर सूजन आ रही है यानी कि मायोकार्डाइटिस डेवलप कर रहा है, या फिर heart के जो किसी भी पोर्शन में, जैसे कि मान लीजिए वेंट्रिकल है, उसमें हाइपरट्रॉफी हो गई है, यानी उसका जो पोर्शन है वो सूज गया है, जिसे लेफ्ट वेंट्रिकुलर हाइपरट्रॉफी यानी एलवीएच कहा जाता है, बहुत कॉमन कंडीशन होती है, उसमें भी बहुत कारगर है। इसके अलावा जैसे मान लीजिए heart की जो वॉल्स होती हैं उनमें सिकुड़न आ गई है, heart की वॉल्स अगर हार्ड हो गई हैं, वो अच्छे से काम नहीं कर रही हैं, उसमें स्टिफनेस डेवलप हो गई है, तो ये अलग-अलग तरीके की कंडीशंस होती हैं जिसमें heart का जो स्ट्रक्चर होता है, heart की जो बनावट, मूल संरचना होती है, उसमें कुछ ना कुछ परिवर्तन आ जाता है। तो इस केस में भी अगर हम Terminalia Arjuna को रेगुलरली लेते हैं तो इससे heart की फंक्शनिंग इंप्रूव होती है, heart की संरचना में भी बहुत कुछ सुधार देखने को मिलता है। अब यहाँ पे ये बात बहुत ध्यान देने वाली है कि उस व्यक्ति की पर्टिकुलर डिजीज कंडीशन क्या है। फॉर एग्जाम्पल, अगर वो व्यक्ति अपनी बीमारी के शुरुआती चरण में है तब तो वहां से वो पूरी तरह से रिकवर हो जाएगा, लेकिन अगर वो शुरुआती चरण में ना होकर बीमारी कुछ स्टेप्स आगे बढ़ गई है तो वहां पर उस बीमारी को वहीं पर रोका जा सकता है, यानी पैथोलॉजिकल ग्राउंड को वहां पर उस होल्ड कर दिया जाएगा, पूरी तरीके से वो बैक यानी कि नॉर्मल अवस्था में नहीं आ पाएगा। दोनों ही स्थितियों में ये जानना बहुत जरूरी है कि बीमारी की स्टेज क्या है, बीमारी की कंडीशन क्या है, क्या वो इनिशियल स्टेज में है या बीमारी कुछ स्टेप्स आगे बढ़ चुकी है। In any condition Terminalia Arjuna can be taken very very safely. अब बात कर लेते हैं अपनी नेक्स्ट heart कंडीशन की, और वो है फंक्शनल heart डिजीज। जैसे कि नाम से ही पता चल रहा है, जब heart की फंक्शनिंग में प्रॉब्लम आ रही है, यानी heart को जिस तरीके से कार्य करना चाहिए वो उस कार्य को ना करके एक अलग ही रूटीन पकड़ लेता है। फर्ज करिए किसी को कार्डियक एरिथमिया की प्रॉब्लम हो रही है, यानी heart अपनी एक नॉर्मल गति से ना चलते हुए अलग तरीके से कार्य कर रहा है। पैल्पिटेशन की प्रॉब्लम हो रही है, यानी जोर जोर से धड़कने लगता है। कभी-कभी कंडीशंस उत्पन्न होती है टैकीकार्डिया। टैकीकार्डिया का मतलब होता है कि heart बहुत जोर जोर से धड़कने लगता है। दूसरी एक कंडीशन होती है ब्रैडीकार्डिया, जहां पे heart की जो कॉन्ट्रैक्शन होती है, जो पंपिंग होती है, वो थोड़ी स्लो हो जाती है और heart कम धड़कने लगता है इन सारी कंडीशंस में। इसके अलावा heart का जो आउटपुट है, जो उसका जो जितना आउटपुट होना चाहिए ब्लड का, वो नहीं हो रहा है, यानी उसके वेरिएबल आउटपुट हो रहा है। तो इस तरीके के जो फंक्शनिंग में प्रॉब्लम आ रही है, heart अच्छी तरीके से फंक्शन नहीं कर रहा है, तो वहां पर भी बहुत अच्छा कार्य कर रही है। एक बहुत ही खास कंडीशन heart की होती है जिसे कहा जाता है एंजाइना पेक्टोरिस। एंजाइना पेक्टोरिस में क्या होता है कि मरीज को दिल के स्थान पर दर्द होता है, कभी वो दर्द बाजू में चला जाता है, कभी वो दर्द जॉज में यानी जबड़े में चला जाता है या पीछे पीठ में चला जाता है। ये एक ऐसी एंग्विशिंग सिचुएशन होती है, ऐसी ट्रबलसम सिचुएशन होती है जिसका दर्द अचानक से पैदा होता है और पेशेंट को ऐसा लगता है कि जैसे मानो heart अटैक ही आ जाएगा। तो ये इस तरीके के जो हृदय शूल वाली शिकायत है, एंजाइना पेक्टोरिस की शिकायत है, जहां पेशेंट को सफोकेशन महसूस होती है, सांस लेने में कठिनाई होने लगती है, चक्कर आने लगते हैं, वहां पर भी Terminalia Arjuna heart की मूल संरचना को सुधारते हुए इसकी फंक्शनिंग को सुधारने का कार्य करती है।
हर तरीके से अगर इस दवा को रेगुलरली लिया जाए, चाहे वो हार्ट पेशेंट एक बार हार्ट अटैक हो चुका है या फिर उनको लगता है कि हमें ऐसा ना हो इन सारी कंडीशंस के चलते हार्ट अटैक आ जाएगा, इन दोनों ही कंडीशंस में Terminalia Arjuna को रेगुलरली लेने से अच्छे परिणाम देखने को मिलते हैं। ऐसा सिर्फ लिटरेचर्स में नहीं लिखा है, बल्कि ऐसा पेशेंट्स के ऊपर स्टडीज करके सीखा गया है, देखा गया है, ऑब्जर्व किया गया है कि पहले क्या स्थितियां थी दवा लेने से पहले और दवा लेने के बाद क्या परिणाम आ रहे हैं। अब हम बात कर लेते हैं अपनी नेक्स्ट कंडीशंस की, और वो है इम्प्रॉपर ब्लड सर्कुलेशन। जैसे मान लीजिए किसी व्यक्ति का ब्लड सर्कुलेशन सही नहीं चल रहा है, जगह जगह नील पड़ जाता है, प्रॉपर ब्लड सर्कुलेशन नहीं हो रही है, या फिर मान लीजिए कि हार्ट की नलियां जो हैं वो सिकुड़ रही हैं, या फिर मान लीजिए हार्ट की नलियां सख्त हो रही हैं, जिसे एथेरोस्क्लेरोसिस कहा जाता है। उम्र के साथ साथ एथेरोस्क्लेरोटिक चेंजेस हमारी ब्लड वेसल्स में आते हैं। इसके अलावा मान लीजिए कि अगर खून में कोलेस्ट्रॉल की मात्रा बढ़ रही है, जिसकी वजह से हार्ट की नलियां सख्त होती जा रही हैं, या फिर ब्लड प्रेशर बढ़ा हुआ रहता है, ब्लड प्रेशर बहुत तेजी से वेरिएबल हो रहा है, कभी डायस्टोलिक हाई हो जा रहा है, कभी सिस्टोलिक हाई हो जा रहा है, या कभी बीपी लो हो जा रहा है। इस तरीके की जो बीपी के फ्लक्चुएशंस होते हैं, वहां पर भी ब्लड सर्कुलेशन को सुधारते हुए, हार्ट की नसों को मजबूत करते हुए ये हमारी हार्ट की फंक्शनिंग को सुधार करने का कार्य करती है। एक स्टडी में पाया गया कि जो लोग ब्लड प्रेशर के मरीज थे और उन्होंने अपने लाइफस्टाइल में बदलाव करने के साथ ही साथ Terminalia Arjuna को रेगुलरली लेना शुरू किया, तो उसके बाद उनके ब्लड प्रेशर लेवल्स में ड्रास्टिकली इंप्रूवमेंट दिखाई देने लगा। ऐसा केवल मेडिसिन के द्वारा नहीं होता है, ऐसा तब पॉसिबल होता है जब आप अपनी लाइफस्टाइल में माकूल परिवर्तन करते हैं, एक्सरसाइज को अपनाते हैं, नमक कम करते हैं और इसके साथ ही साथ मेडिसिन का भी जब सहारा लेते हैं तो आपके रिपोर्ट्स में इंप्रूवमेंट आने लगता है। तो स्टडीज में देखा गया कि जो लोग ले रहे थे Terminalia Arjuna, उनके रिपोर्ट्स में बहुत ही रिमार्केबल अंतर देखने को मिला और जो लोग नहीं ले रहे थे उनका लगभग एक जैसा बना हुआ था। एक और बहुत खास फीचर Terminalia Arjuna को मैं आपको बताना चाहूंगी कि ये फ्रैक्चर के केस के लिए बहुत ही शानदार दवा है। जो लोग अचानक से चोट का शिकार हो गए हो गिरने के बाद और उसके बाद उनकी बॉडी में भयानक दर्द होता हो, कहीं ना कहीं बॉडी में फ्रैक्चर हो गया हो, बॉडी में कहीं जगह जगह नीला पड़ रहा हो, तो वहां पर भी ब्लड सर्कुलेशन को जब ये इंप्रूव करती है, हार्ट के सर्कुलेशन को इंप्रूव करती है, तो ना सिर्फ उस फ्रैक्चर को जल्दी हील करेगी बल्कि उस चोट के दर्द को और जगह जगह जो नीला पड़ रहा था जिसे एकाइमोसिस कहा जाता है उसको भी सही रखने करने का मादा रखती है। तो आप इससे अंदाजा लगा सकते हैं कि जिस प्रकार से अगर इसने ब्लड सर्कुलेशन को सही किया तभी तो जाके वहां का बॉडी पेन सही हुआ और तभी जाके वहां पे फ्रैक्चर जल्दी से हील हुआ और तभी जहां के वहां पे जो ब्लूइशनेस आ रही थी, एकाइमोसिस जो डेवलप कर रही थी, वो जाके सही हो गई।
Last but not the least, अब हम बात कर लेते हैं बिगड़ते हुए कोलेस्ट्रॉल लेवल्स पर किस तरीके से Terminalia Arjuna अपना काम करती है। तो देखिए, Terminalia Arjuna उन लोगों के लिए बहुत खासकर है जिनका बैड कोलेस्ट्रॉल बढ़ा रहता है, ट्राइग्लिसराइड अक्सर बढ़ा रहता है और साथ ही साथ एचडीएल यानी गुड कोलेस्ट्रॉल की मात्रा घटती जा रही है। ये उन हाइपोकॉन्ड्रियाक पेशेंट्स के लिए बहुत कारगर दवा है जिनको डर लगा रहता है कि मेरी तो रिपोर्ट्स हमेशा गड़बड़ आती रहती हैं, कहीं ऐसा ना हो आगे चलकर मेरे ब्लड में या मेरे heart में थक्का जम जाए और मैं heart अटैक का शिकार हो जाऊं। इस तरीके के हाइपोकॉन्ड्रियाकल पेशेंट्स जिनकी रिपोर्ट्स तो बहुत ज्यादा खराब नहीं आ रही हैं, लेकिन फिर भी उनके मन में एक डर है, एक भय है, नर्वस रहते हैं, डरे डरे रहते हैं, चक्कर आते हैं, घबराहट होती है कि क्या हो जाएगा, मेरे heart में कोई बीमारी ना हो जाए। उस तरीके के लोगों को भी अंदर से ये बल प्रदान करने वाली औषधि है। ना तो ये रिपोर्ट्स को भी सही करेगी, उस बढ़े हुए ट्राइग्लिसराइड लेवल को भी सुधारेगी, बल्कि आपके heart को भी एक मजबूती प्रदान करेगी, ताकि आप इस तरीके के इंपेंडिंग जो फियर्स हैं, इंपेंडिंग जो heart अटैक का जो खतरा आपके ऊपर मंडरा रहा है, उसको on an actual basis reality में उसको सही करके दिखाती है। तो चलिए अब हम बात कर लेते हैं इसके अलावा कि अब इस Terminalia Arjuna के इतने सारे benefits होने के बाद किस पोटेंसी में किस तरीके से लेना आपके लिए सबसे ज्यादा फायदा रहेगा, चाहे वो बात आयुर्वेद के तरीके से हो या फिर होम्योपैथी के तरीके से। तो देखिए, चाहे आप किसी तरीके से भी आप इसका इस्तेमाल करें, आयुर्वेदिक तरीके से, आयुर्वेद डॉक्टर के संपर्क में आने के बाद, या फिर होम्योपैथी के माध्यम से, होम्योपैथिक तरीके से, आपको दोनों ही तरीके से ये उतना ही लाभ प्रदान करेगी, क्योंकि दवा बनाते वक्त जो मेन कंटेंट होता है, जो एल्कलॉइड्स होते हैं, वो उस दवा के अंदर चले जाते हैं और वही हमारे शरीर को स्वस्थ बनाता है। होम्योपैथी की अगर बात करें तो इसको लेने के लिए बहुत ही आसान सा एक तरीका यह है कि Terminalia Arjuna का जो मदर टिंचर होता है वो बहुत इजीली आपको अवेलेबल हो जाता है। इस मदर टिंचर की आपको 10 से 15 बूंद अपनी परेशानी के हिसाब से, आपकी रिपोर्ट्स क्या कह रही हैं, आपकी जो सिचुएशन क्या है। फॉर एग्जाम्पल, अगर किसी व्यक्ति को heart अटैक की प्रॉब्लम हो चुकी है और अब वो चाहते हैं कि उनका heart दुरुस्त रहे, मेंटेन रहे, उसके heart की जो मजबूती है वो बरकरार रहे, आगे उन्हें ऐसा कोई खतरा ना हो, तो उस व्यक्ति की डोज अलग होगी। या फिर कोई ऐसा व्यक्ति है जिसकी कोलेस्ट्रॉल लेवल्स अभी-अभी बिगड़ना शुरू हुई हैं और वो चाहते हैं कि उनकी heart की मजबूती अच्छी रहे, आगे चल के उनको कोई प्रॉब्लम ना हो, तो उनकी डोज अलग रही। बेसिकली अगर बात की जाए तो आप 8 से 10 बूंद प्रारंभिक अवस्था में, और जो एडवांस केसेस हैं जिनकी प्रोग्नोसिस थोड़ी सी आगे बढ़ चुकी है, वहां पे 10 से 15 बूंद आधे कप पानी में सुबह शाम लगभग 60 दिनों तक इसको लेना चाहिए। अब बात कर लेते हैं इसकी नेक्स्ट पोटेंसी की, जो बहुत ही कारगर है, इक्वली इफेक्टिव है, और वो है थ्री एक्स पोटेंसी, यानी Terminalia Arjuna का थ्री एक्स पोटेंसी में जो टैबलेट्स आती हैं उनको भी आप ले सकते हैं। फॉर एग्जाम्पल, आपको मदर टिंचर लेना इजी नहीं लगता है आपको पानी में उसको डालना या फिर उसके स्वाद से आपको दिक्कत है, तो आप इसको इजीली टैबलेट फॉर्म में भी थ्री एक्स पोटेंसी में दो दो टैबलेट करके सुबह दोपहर शाम करके ले सकते हैं। इन एनी केस आप जब दवा को ले रहे हैं तो इसे ऑब्जर्व कीजिए कि आपको कितने इसके फायदे मिल रहे हैं, आप अपने अंदर क्या-क्या बदलाव महसूस कर रहे हैं, आपको अच्छा महसूस हो रहा है कि नहीं 50 से 60 दिनों के अंदर, और नहीं तो अपने नजदीकी चिकित्सक के संपर्क में जरूर आएं और जरूर उनसे अपने बारे में बातचीत करें कि आपके लिए सबसे बेस्ट क्या रहेगा। तो उम्मीद करती हूँ दोस्तों अर्जुन की छाल पर आधारित आज का वीडियो आपको जरूर पसंद आया होगा। वीडियो के इस पड़ाव तक मेरे साथ बने रहें तो जरूर मुझे उम्मीद है कि आपको वीडियो पसंद आया होगा। लाइक कीजिएगा, सब्सक्राइब कीजिएगा ताकि आगे मुझे मोटिवेशन मिलता रहे आपको इसी तरीके के शानदार वीडियोस बनाने के लिए। फिर मिलूंगी आपसे ऐसी ही कुछ बढ़िया सी काम की जानकारी लेकर। तब तक अपना बहुत ख्याल रखिएगा। जय हिंद, वंदे मातरम।